Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ class 11th की जो आपकी इलेक्टिव बुक है जिसका नाम है woven words, उसका chapter number 7 short story section में से स्टार्ट करने वाली हूँ मैं, जिसका नाम है glory at twilight. तो glory at twilight का मीनिंग समझाती हूँ पहले मैं। ग्लोरी का मतलब होता है something which is very beautiful, कोई चीज़ बहुत सुंदर है जो आपको बहुत अच्छी लगती है। एंड Twilight का मतलब है साय काल का समय, यानी शाम का समय जब सूरज ढल जाता है और आसमान में सिर्फ सन की लाइट रह जाती है, हल्की हल्की ऑरेंजिश येलोइश कलर का स्काई रहता है, वो जो टाइम होता है 6:30 के आसपास, उसे हम कहते हैं twilight. So let's read about our author now कि किसने ये चैप्टर लिखा है। तो Bhabani Bhattacharya is our author and the picture which you could see on my left hand side is Mister Bhabani. इनका बर्थ ईयर 1906 में हुआ था और डेथ ईयर 1988 में हुई थी। He was one of the foremost Indian writers of fiction in English. तो फोरमोस्ट का मतलब क्या होता है? Important and famous. तो ये इंग्लिश राइटिंग, मतलब जो, जो इंग्लिश राइटर्स हैं उस इंग्लिश राइटिंग की इंडस्ट्री में ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट और काफ़ी फेमस राइटर थे और ये फिक्शन लिखते थे, यानी कि इमेजिनरी स्टोरीज लिखते थे। Won acclaim for his novel. Acclaim का मतलब क्या होता है? प्रेज, यानी कि तारीफ। तो उन्होंने बहुत ज़्यादा तारीफ पाई और कौन सी नॉवल के लिए, अपनी कौन सी किताब के लिए, जिसका नाम था सो मैनी हंगर्स, जो ईयर 1947 में पब्लिश हुई थी। Which presents a vivid picture of Bengal famine during World War II. तो इस बुक में क्या था, जब वर्ल्ड वॉर टू यानी विश्व युद्ध दो हुआ था, उस टाइम पे बंगाल में फेमाइन आया था, यानी कि भुखमरी, यानी स्केरसिटी ऑफ फूड की प्रॉब्लम आ गई थी। तो उस पूरी सिचुएशन को उन्होंने अपनी सो मेनी हंगर्स बुक में आ, उन्होंने पूरा इसमें बताया था। तो इस बुक के लिए इनको काफ़ी सारा आ, प्यार और प्रेज, तारीफ मिली थी। He won the Sahitya Akademi Award for Shadow from Ladakh. तो इनको शैडो फ्रॉम लद्दाख नाम की इनकी नॉवेल के लिए भी साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था ईयर 1966 में। He also wrote a number of short stories, और इसके अलावा भी इन्होंने बहुत सारी Short Stories लिखी हैं। glory at twilight, ये जो इन्होंने जो चैप्टर लिखा है, शॉर्ट स्टोरी लिखी है, is taken from the collection Steel Hawk and Other Stories. तो इनकी एक नॉवेल है, इनकी एक कलेक्शन ऑफ बुक्स है जिसका नाम है Steel Hawk and Other Stories. उसके अंदर एक छोटी शॉर्ट स्टोरी थी glory at twilight, जिसको आज हम एक चैप्टर के समान या चैप्टर जैसे पढ़ रहे हैं। Okay, so today's lesson is all about, एक छोटा सा मैं ओवरव्यू दे देती हूँ। आज का जो लेसन है एक इंसान के बारे में है जिसका नाम है सत्यजीत।
ओके, सत्यजीत बैंक में एक क्लर्क है और सडनली एक दिन उसकी लाइफ में कुछ ऐसा होता है जिससे उसकी किस्मत पलट जाती है। जब वो बैठा हुआ था तो उसके सामने एक इंसान आता है एक चेक लेके कि भाई मुझे इसको एनकैश करा दो, यानी इस चेक में दो हज़ार रुपये, मुझे इसके बदले दो हज़ार रुपये कैश दे दो। सत्यजीत ने जब देखा तो उसको थोड़ा डाउट हुआ इंसान के हाव भाव और शेक करते हुए, हाथ हिलते हुए जब देखा तो उसने कहा ये तो झूठ लग रहा है। तो उसने इधर उधर से कंफर्म किया, पुराने रिकॉर्ड्स देखे तो उसको पता चला कि वो झूठ बोल रहा है। और जैसे ही उसने उसको पकड़ा सत्यजीत ने, तो पूरी जगह उसकी वाहवाही हो गई बैंक में और इससे उसका प्रमोशन हो गया कि उसने एक फ्रॉड इंसान को पकड़ा है बैंक में। तो क्लर्क से आज वो कौन है, मैनेजिंग डायरेक्टर बन गया अपनी बैंक में और उसने बहुत पैसा कमा लिया है, घर, दो गाड़ियाँ, सब कुछ, जिसमें एक गाड़ी उसकी, एक गाड़ी उसकी वाइफ की है। आज प्रेजेंटली उसका जो बैंक है वो कोलैप्स हो गया, यानी बैंक को बहुत लॉसेज हो गए, उसका बैंक खत्म हो गया, तो उसकी जॉब चली गई, जिसकी वजह से उसके सारे एसेट्स चले गए हैं, घर, गाड़ी, बंगला सब कुछ चले गए। तो आज सत्यजीत वापस वहीं पहुंच गया जहां से उसने स्टार्ट किया था, यानी जब वो एक बैंक के क्लर्क से पहले गांव में रहता था, गांव में उसने स्ट्रगल करके क्लर्क तक पहुंचा, फिर एक इसको लक मिल गया एक इंसान को पकड़ के, तो ये आज मैनेजिंग डायरेक्टर बन गया। इस तरीके से सत्यजीत ने जहां से स्टार्ट किया तो वापस वहीं पहुंच गया। तो इस बीच में सत्यजीत को एक इनविटेशन आता है, मतलब जब सब कुछ उसकी लाइफ में ख़त्म हो गया, पैसे चले गए, घर, गाड़ी, बंगला सब चले गया, इस इसके बाद सत्यजीत के पास एक गांव में रहने वाले, उसके गांव के रहने वाले एक चाचा जी का एक इनविटेशन आता है कि मेरी बेटी बीना की शादी है, प्लीज़ आइए और अपना बेनेडिक्शन यानी ब्लेसिंग दीजिए। अब ब्लेसिंग के नाम पे ही वांटेड मनी कि भाई आओ कुछ पैसे दे दो, मदद कर दो तो मेरी बेटी की शादी हो जाए। अब पहले भी उनकी कुछ बेटियां थी जिनकी शादी में सत्यजीत ने बहुत हेल्प करी थी, लेकिन इस बार तो उसके पास कुछ था नहीं, बट स्टिल अपना माइंड फ्रेश करने के लिए वो शहर से दूर चले गए अपने गाँव में कि चलो कुछ दिन अच्छा लगेगा। अब वहाँ पे उन्होंने दो हज़ार रुपये मांग लिए उससे कि भाई डाउरी में, दहेज में दो हज़ार रुपये मांगे हैं लड़के वालों ने, दे दो। अब इसके पास तो कुछ नहीं, जेब में सिर्फ दो सौ रुपये थे। अब ये क्या करे, तो इसके पास गांव में एक अपना खुद का छोटा फिश पॉन्ड और एक छोटा घर था जो किराए पे इसने दे रखा था। अब इसने बोला यार मैं क्या करूँ, अब अब तो मतलब इसकी दो हज़ार रुपये चाहिए, मेरे पास कुछ है ही नहीं। अब वो बेचारे अंकल बहुत इसके सामने गिड़गिड़ाते हैं और बोलते हैं कि प्लीज़ मुझे पैसे दे दो। उसने दिया नहीं, लेकिन कहाँ से देगा, पैसे ही नहीं है। तो वो जाता है गांव के मनी लेंडर, यानी मनी लेंडर यानी जो आप आप उसके पास कुछ गिरवी रखो और वो आपको पैसे देता है। तो गांव के मनी लेंडर हरीश के पास गए वो अंकल और उन्होंने हरीश ने कहा कि भाई मैं तुम्हें तभी कुछ दे सकता हूँ पैसे जब तुम कुछ मेरे पास गिरवी रखो, यानी मॉर्टगेज करो। अब मॉर्टगेज करने के लिए तो अंकल श्रीनाथ के पास कुछ भी नहीं होता है। एंड then उसके बाद वो रिक्वेस्ट करते हैं सत्यजीत से कि प्लीज़ जो तुम्हारा गांव में जो तुम्हारे छोटा सा घर और फिश पॉन्ड है उसको तुम गिरवी रखो तो मेरी बेटी की शादी हो जाएगी। अब सत्यजीत के पास सिर्फ और सिर्फ ये पॉन्ड और ये घर ही बचा है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है, जो कि उसने अपनी वाइफ और अपने अभी अभी हुए पहले बच्चे के लिए उसने रखा था कि मैं अपने बच्चे के लिए तो कुछ रखूं। लेकिन क्योंकि इतना ज़्यादा हेल्पफुल नेचर था सत्यजीत का, उसने सब दे दिया अपना और फाइनली बीना की शादी होती है और फाइनली अब कुछ भी नहीं है सत्यजीत के पास। लेकिन इस सब के बाद भी उसको गांव वालों ने बहुत रिस्पेक्ट, बहुत आदर, सम्मान, ऑनर दिया और इसीलिए चैप्टर का नाम है ग्लोरी ऑफ Twilight. Twilight यानी शाम के समय जब अंधेरा हो जाता है, यानी जब उसकी लाइफ में अंधेरा हो गया, कुछ भी नहीं था, फिर भी ग्लोरी थी, फिर भी फेम थी उसके पास जो उसको गांव वालों द्वारा रिस्पेक्ट के तौर पे मिली। So this was all about the chapter and now let's begin with our explanation. The narrow, the slow narrow gauge Indian train with its awkward freak of an engine had a way of making unauthorized stops for no good reason. तो अब यहाँ पे स्टोरी ऐसे चल रही है कि जो सत्यजीत है वो ट्रेन में बैठा हुआ और गांव जा रहा है। तो बता रहे हैं कि जिस ट्रेन में बैठा है बैठा है वो काफ़ी स्लो चल रही है और वो नैरो गॉज है। नैरो गॉज यानी railway gauge which is narrower than the standard gauge, यानी जो पतली पतली रेलवे की जो ट्रैक्स होती है उसको हम कहते हैं नैरो गॉज। तो कहते हैं मैं उस नैरो गॉज इंडियन ट्रेन में बैठा हुआ हूँ जिसमें से ऑकवर्ड सडनली एक फ्रीक यानी अनयूजुअल, ऐसी कभी आवाज़ आती नहीं है, सडनली एक आवाज़ आई किसकी, ट्रेन की इंजन की। और क्यों आवाज़ आई? क्योंकि ट्रेन स्टॉप हुई एकदम, जब ब्रेक लगता है ट्रेन का तो एकदम आवाज़ नहीं आती, एकदम स्क्वीक की, वैसी आवाज़ आई। क्यों? क्योंकि ये जो ट्रेन है बार बार बिना ऑथराइज्ड ऑथराइजेशन के, यानी कि नॉट हैविंग ऑफिशियल परमिशन, यानी ट्रेन को ऑफिशियली परमिशन नहीं है लेकिन बार बार बिना किसी रीज़न की ट्रेन बार बार बीच में स्टॉप कर रही है और रुक रही है। और क्यों? फॉर नो गुड रीज़न, यानी कोई रीज़न नहीं है पर बार बार ट्रेन रुक रही है। बिटवीन फील्ड्स ऑफ कॉर्न, और कहाँ रुक रही है? यानी कॉर्न, यानी कॉर्न के खेतों में कभी बीच में रुक जा रही है ट्रेन, और at the foot of a village, या किसी विलेज के बिल्कुल फुट यानी जहाँ से विलेज चालू हो रहा है वहीं पे रुक जा रही है, कभी भी कहीं भी ट्रेन रुक जा रही है। It was said that the guard signalled a halt to pluck a pumpkin or ripe melons from its stem or to buy fistfuls of green gram from a peasant. Halt का मतलब क्या होता है? स्टॉप, रुकना। फिस्टफुल्स यानी मुट्ठी भर, as much as a person can hold in his hands, एक एक इतना जितना एक इंसान अपनी हैंड अपनी मुट्ठी में भर सकता है। तो क्यों बार बार ट्रेन रुक रही थी? जिस ट्रेन में बैठ के विलेज गांव जा रहा था सत्यजीत, ये बोला जा रहा था कि जो गार्ड है वो बार बार सिग्नल कर रहा था कि रुको रुको, क्योंकि उसको प्लक करना था, यानी ट्रेन के साइड में कोई स्टेम में से उसको दिख रहा था कि कोई पंपकिन, कोई कद्दू बड़ा राइप है, बड़ा रसीला कद्दू है, या राइप मेलन्स यानी खरबूजे बहुत अच्छे हैं, तो वो ट्रेन रोक दे रहा था सिर्फ वो खरबूजे और वो मेलन्स या पंपकिन्स यानी कि कद्दू लेने के लिए। और क्या खरीदने के लिए? जो जो गांव, जो ट्रेन के साइड में खेतों में छोटे छोटे पेजेंट्स यानी कि पुअर फार्मर्स जो बैठे रहते हैं, वो ग्रीन ग्राम यानी इस तरीके जो हरे चने होते हैं वो लेने के लिए, फिस्ट फुल्स यानी मुट्ठी भर उनसे लेने के लिए वो बार बार पूरी ट्रेन रुकवा रहा था। तो इससे काफ़ी ज़्यादा जो पैसेंजर्स बैठे हुए थे वो गुस्सा हो रहे थे ट्रेन में।
Some of the passengers grumbled and sat down with drawn brows, composing in their minds angry letters to authority और टू द प्रेस। तो जो कुछ पैसेंजर्स बैठे थे वो ग्रम्बल कर रहे थे, यानी चुपचाप बैठे थे और अंदर ही अंदर उनको गुस्सा आ रहा था। Complain about something in a silent way, ने शांत बैठे थे लेकिन बहुत गुस्सा आ रहा था और उनके ड्रॉन ब्रोस यानी जो उनकी आईब्रोज थी वो ऐसे हो गई थी गुस्से में। और अपने माइंड में वो कंपोज कर रहे थे, बना रहे थे कि एक बार बस हम गांव पहुंच जाएं तो हम लेटर लिखेंगे बड़ी अथॉरिटी को, या जो ऑफिशियल लेटर्स हैं उनको देखेंगे, या प्रेस वालों को हम लेटर लिखेंगे कि भाई ये सो एंड सो ट्रेन बेफालतू के लिए बार बार बीच में रुक रही है। बट अदर्स, लेकिन कुछ पैसेंजर्स ऐसा सोच रहे थे, लेकिन जो दूसरे पैसेंजर्स थे seized the chance to slip merrily out of the doors for a breath of air and a view of the green fields. Seized का मतलब क्या होता है? टुक एन अपॉर्चुनिटी। अगर आपने कोई अपॉर्चुनिटी ले ली है तो उसे हम सीज्ड कहते हैं। और मेरीली का मतलब क्या होता है? हैप्पीली, यानी खुशी, खुशी से। तो दूसरे पैसेंजर्स ने क्या किया, ये अपॉर्चुनिटी ले ली कि अरे वाह ट्रेन रुक गई है, कुछ पैसेंजर्स बाहर चले गए हाँ, हवा, हवा में सांस लेने के लिए, या जो खुले खुली ग्रीन फील्ड्स यानी खुले खुले जो ये मैदान थे उसमें का व्यू लेने के लिए, उसका मज़ा लेने के लिए कुछ पैसेंजर्स बाहर चले गए और कुछ अंदर ही अंदर बैठ के गुस्सा हो रहे थे, भाई बार बार ट्रेन रुक रही है। Satyajit languid on the cushioned bench now vacated by the other occupants, reached out for a cigarette but on second thought withdrew his hand brusquely. Languid का मतलब क्या होता है? रिलैक्स्ड या फीलिंग लेजी, जो आराम से बिल्कुल आलस में लेटा हुआ है। तो जो सत्यजीत था वो अपनी कुशन्ड बेंच, कुशन वाली बेंच पे बैठा हुआ था, बहुत लेजी फील कर रहा था वो। वेकेटेड का मतलब क्या होता है? लीव या गेट आउट ऑफ प्लेस। फिर उसने भी अपनी जगह से उठा, अपनी सीट से उठा, दूसरे ऑक्यूपेंट्स यानी दूसरे पैसेंजर्स के साथ और बाहर गया। फिर उसने अपनी सिगरेट निकाली, लेकिन ए, पहले उसने अपनी सिगरेट के डब्बे में हाथ डाला और एक सेकंड में ही ब्रूस्कली, ब्रूसली का मतलब क्विकली, फटाफट, फटाफट उसने अपना हाथ विड्रॉ कर लिया कि पहले सोच रहा था मैं सिगरेट पीऊँ, फिर उसने अपना हाथ एकदम पीछे कर लिया कि नहीं मुझे नहीं पीनी। That won't do, he told himself with a stern shake of his head. His smoke was rationed. Rationed का मतलब होता है लेसेंड यानी कम हो जाना। तो उसने फिर अपने आप से सिगरेट ना पीते हुए बोला कि नहीं, स्टर्न शेक ऑफ हेड यानी उसने खुद से ऐसे बोला कि नहीं मुझे तो नहीं पीनी, क्योंकि उसने उसकी जो स्मोक थी वो राशन हो गई थी, यानी जो उसकी सिगरेट्स थी वो ख़त्म हो गई थी और शायद सिर्फ एक लास्ट बची थी। तो उसने बोला नहीं अभी नहीं पीता हूँ भाई, थोड़ी देर बाद पी लूँगा। और वो शायद अपनी कोशिश भी कर रहा था कि मैं सिगरेट पीने की आदत कम करूँ, तो इस वजह से उसने कम नहीं पी वो वाली cigarette. He had attuned himself in the past month to a fast growing list of denials, large and small, and this was one. Attuned का मतलब क्या होता है? To oneself aware, यानी जब आप अपने आप को अवेयर कर रहे हो, यानी किसी चीज़ के लिए अवेयर कर रहे हो कि हाँ नहीं मुझे ऐसा करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, बेसिकली खुद को किसी चीज़ के लिए आदत डाल रहे हो यहाँ पे। डिनाइल्स का मतलब क्या होता है? The action of refusing something, जब आप खुद को ही डिनाई कर रहे हो यानी मना कर रहे हो छोटी बड़ी चीज़ों के लिए। तो कहीं ना कहीं सत्यजीत ने खुद को आदत डाल दी थी पिछले महीने से फास्ट ग्रोइंग डिनाइल से, यानी बहुत सारी उसकी लाइफ में छोटी बड़ी चीज़ों के लिए उसने वो खुद को मना कर रहा था कि नहीं मुझे नहीं करना, और उसमें से एक चीज़ ये भी थी कि सिगरेट मुझे नहीं पीनी। How can he afford the unrestricted luxury of chain smoking? Unrestricted का मतलब होता है अनलिमिटेड। तो ये अनलिमिटेड जो उसकी आदत है बार बार चेन स्मोकिंग की, यानी बार बार हर थोड़ी देर में सिगरेट पीने की, इस आदत को वो कैसे अफोर्ड कर सकता है, यानी कैसे इसके लिए पैसे खर्च कर सकता है, क्योंकि अब उसके पास पैसे नहीं थे। Life lay sharpening to realities that still had semblance of an undreamable dream. Semblance का मतलब क्या होता है? Looking similar but actually the reality is different. चीज़ें पहले जैसे सेम दिखती बट रियलिटी जो है वो अब भी, जो रियलिटी वो काफ़ी बदल चुकी है। तो यहाँ ये बोला जा रहा है कि भाई चीज़ें भले पहले जैसी उसके सामने दिख रही हों, यानी पहले इतना वो अमीर था, एमडी बन गया था बैंक का, अब उसके पास कुछ नहीं है, तो भले चीज़ें सेम दिख रही हैं पहले जैसे, लेकिन अब कुछ नहीं, क्योंकि अब उसका बैंक बंद हो चुका है जिसके साथ उसकी जॉब और उसका घर, गाड़ी, बंगला सब कुछ जा चुका है। तो पहले जैसी चीज़ें सेम नहीं रही, तो वो इतनी लग्जरियस लाइफ अफोर्ड नहीं कर सकता बार बार सिगरेट पीने की है। और लाइफ में कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको आप ड्रीम करो, सपना देखो और वो सपना पूरा ना हो। तो बेसिकली ये भी वो सोच रहा है कि अगर मैं सोचूं कि सिगरेट ना पीऊँ तो ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि मैं पूरी नहीं कर सकता, मैं इस पर कंट्रोल कर सकता हूँ। He winced the turning wheel of fortune in his unhappy eye as always. अब विंस्ड का मतलब क्या होता है? Make a movement of body out of pain. जैसे ही आपको कोई पेन होता है, जैसे एकदम मान लीजिए दरवाजे में आपकी उंगली आ गई तो एकदम आप पीछे हो तो क्या हो रहे, बहुत तेज दर्द है, तो ये जो आप एकदम पीछे हो रहे हो, ये पीछे होने का जो आपका बॉडी का मूवमेंट है ड्यू टू दिस पेन, इस दर्द की वजह से, इसको आप विंस्ड कहते हो। फॉर्च्यून का मतलब क्या होता है? भाग्य, आपकी डेस्टिनी। तो बोल रहे हैं इस सेंटेंस में कि उसका जो व्हील ऑफ फॉर्च्यून था, यानी जो उसकी किस्मत का पहिया था, वो ऐसा घूमा कि उसको विंस होना पड़ा, यानी कि उसको इतनी तकलीफ हुई इस लाइफ के इस फेलियर से, जो उसके पास अब कुछ नहीं है, उसको विंस हुआ, यानी उसको बहुत धक्का मिला इस व्हील ऑफ फॉर्च्यून यानी किस्मत के पहिए से, और उसकी आंखें अब बहुत अनहैप्पी यानी बहुत दुखी हो चुकी हैं। Along the orbit of reminiscence he went round and round, pulled by a force beyond his will. Reminiscence का मतलब क्या होता है? Memories of the past that one remembers, यानी पहले की कुछ मेमोरीज, कुछ यादें जो इंसान अभी याद कर रहा है। तो जब उसके पास बहुत सारे पैसे थे, वो एमडी था बैंक में, तो वो सारी यादें उसको बार बार आ रही हैं, ना चाहते हुए भी, बियॉन्ड हिज विल यानी ना चाहते हुए भी बार बार वो चीज़ें उसके दिमाग में आ रही हैं। और वो इस ऑर्बिट, ऑर्बिट का मतलब क्या होता है? ऐसे एक गोल पाथ, एक रास्ता। तो कह रहा है बार बार ये पुरानी जो यादें हैं उसके दिमाग के ऑर्बिट में ऐसे बार बार गोल गोल घूम रही हैं, ना चाहते हुए भी। The banking establishment of which he had attained control, the amazing tempo of it all. तो अब बता रहे हैं कि क्या हुआ था कि उसका ना एक बैंकिंग स्टैब्लिशमेंट था, यानी एक बैंक में उसने जॉब करना स्टार्ट किया था और वहाँ पे उसका बहुत कंट्रोल भी चलता था।
The amazing tempo of it all. Tempo का मतलब होता है स्पीड, और बहुत स्पीड से उसकी सक्सेस बढ़ रही थी जब वो जॉब करता था। Luck had come his way. Luck यानी किस्मत उसके सामने आई और किस्मत ने उसका बहुत साथ दिया था। Undeniably, but behind it was his mind, his initiative, grit, energy. तो इस चीज़ में डिनाई नहीं कर रहे हैं, मना नहीं कर रहे हैं कि वो लक फैक्टर उसके था, साथ था कि वो सडनली एक दिन में एमडी बन गया बैंक का, लेकिन इसके साथ साथ उसका दिमाग था क्योंकि वो होशियार था, हिज इनिशिएटिव था, यानी वो हर चीज़ में आगे पहल लेके आता था बैंक में कि मैं कर दूं, मैं कर दूं ये काम, तो उसका इनिशिएटिव वाली हैबिट, उसकी ग्रिट, ग्रिट यानी डिटर्मिनेशन, उसकी दृढ़ता थी जॉब को लेके और उसकी एनर्जी थी, इन सब चीज़ों की वजह से भी उसने सक्सेस पाई या प्रमोशन पाया। ठीक है। Starting as a mere clerk he had become managing director and now what now. तो उसने शुरुआत कैसे करी थी बैंक में, एक क्लर्क के तौर पे काम करना स्टार्ट किया था और वो सडनली एक दिन में ही मैनेजिंग डायरेक्टर यानी एमडी बन गया था बैंक का। एंड नाउ, पर अब क्या हुआ, व्हाट नाउ, अब क्या हुआ। तो ये सारी चीज़ें अब दिमाग में आ रही कि मेरे साथ इतना बढ़िया सब चल रहा था, पर अब एकदम से मुझे क्या हो गया, तो ये सब वो सोच रहा है। अब यहाँ से सत्यजीत का अपीयरेंस की वो कैसा दिखता था वो डिस्क्राइब कर रहे हैं। Tall, thin, nearly near forty, he had sharp features. तो सत्यजीत जो था ना वो लंबा आदमी था, पतला था, उम्र नियरली फोर्टी यानी चालीस के आसपास थी लगभग, और उसके फीचर्स यानी नैन नक्षत्र काफ़ी शार्प थे। The hair receding on his temple in white shiny smooth patches. Receding का मतलब क्या होता है, go go move back and further, यानी जब बाल उसके यहाँ थे और टेम्पल्स, ये जो वर्ड दिख रहा है टेम्पल, वो ये होता है, यानी जो ये एरिया होता है ना यहाँ का, उसको टेम्पल कहते हैं। तो जो उसके बाल थे वो उसके टेम्पल से इधर उधर इधर उधर ऐसे उड़ते रहते थे, यानी यहाँ से उसके बाल थे। With in white shiny smooth patches, यानी यहाँ से उसके बाल थे और इधर इधर से बाल नहीं थे, तो यहाँ पे खोपड़ी उसकी शाइन करती थी यानी चमकती थी। His eyes hated glare and he wore smart eye glasses to shield them. Glare का मतलब क्या होता है, स्ट्रॉन्ग लाइट, बहुत तेज़ रोशनी। तो उसकी आंखों को तेज़ रोशनी नहीं पसंद थी, इसलिए वो बहुत अच्छे आई ग्लासेस यानी सन ग्लासेस पहनता था अपनी आंखों को शील्ड करने के लिए, यानी कि कवर करने के लिए। His mouth thin lipped would tighten in response to a line that suggested strength of will but might have been only pride. तो जो उसका माउथ था वो थिन लिप्ड यानी उसके लिप्स पतले थे और वो हमेशा उनको ऐसे टाइट कर देता था किसी भी बात के रिस्पॉन्स में। और ये बताया जा रहा है इस लाइन में कि जो भी सक्सेस उसने आज तक पाई थी वो उसकी स्ट्रेंथ यानी उसकी ताकत की वजह से नहीं थी, बल्कि उसकी प्राइड, उसके गर्व की वजह से उसको आज ये सक्सेस इतनी मिली थी।
What now? अब वो खुद से ये सवाल बार बार पूछ रहा है, ट्रेन में अकेला बैठा है मायूस कि अब क्या, मतलब अब मैं मैनेजिंग डायरेक्टर भी नहीं हूँ, सब खत्म हो गया, अब क्या। He said to himself, और खुद से वो बोले जा रहा था, in an under breath. Under breath यानी speak in a whispering tone, यानी खुद से अंदर ही अंदर बात कर रहा था, अपने आप से फुसफुसा रहा था, अब क्या, अब क्या, मतलब मैं लाइफ में इस तरीके से वो बिहेव कर रहा था। Those words had become his obsession. What now. तो ये जो शब्द थे what now, what now, ये उसके लिए एक ऑब्सेशन बन गए थे, यानी एक सनक बन गई थी। वो अपने आप से बार बार पूछे जाता अब क्या करूँ, मतलब सनक बन गई थी कि अब मैं क्या करूँगा। तो ये खुद से ही क्वेश्चंस वो बार बार पूछे जा रहा था। He had no business to be on his wretched train on a neglected railroad travelling away from the city where he must look for work for the means of living. Wretched का मतलब क्या होता है? In a dirty and a very bad condition. तो जो, जो चीज़ बहुत गंदी, बहुत बुरी कंडीशन में होती है उसको रेच्ड कहते हैं। तो बोल रहा है कि उसका कोई बिजनेस, उसका कोई काम नहीं था इस गंदी सी ट्रेन में बैठना, और जो रेल रोड जो पटरी थी सामने आगे उसको वो निगलेक्ट कर रहा था, उस पर ध्यान भी नहीं दे रहा था, बस बैठा हुआ था। वो कुछ नहीं कर रहा था, बस सिटी से ट्रैवल करके, शहर से ट्रैवल करके कहीं दूर जा रहा था, और उसको तो इस वक्त कोई काम देखना चाहिए, कोई और नई जॉब देखनी चाहिए थी for the means of living, यानी जिंदा रहने के लिए, पैसे कमाने के लिए। लेकिन इस ट्रेन में उसका ना कोई काम था ना कोई धंधा था, बट फिर भी बैठ के बस जा रहा है मायूस हो जैसे विलेज में। With the sudden collapse of his bank, all his private assets were gone overnight. The equities, the house on Tagore Street, even the two cars, his and his wife's. Collapse का मतलब क्या होता है? डाउनफॉल या फेल्ड। सडनली जिस बैंक में काम करता था उसमें एक डाउनफॉल आया, यानी वो फेल हो गई, बैंक बंद हो गई, जिसकी वजह से जो उसके पर्सनल खुद के एसेट्स थे, घर, गाड़ी, बंगला, सब चले गए ओवरनाइट, यानी रातों रात एक ही रात में। उसकी जितनी इक्विटीज थी, यानी जितने भी शेयर्स और स्टॉक्स थे इसके पास, वो सब भी रातों रात चले गए। इसका टैगोर स्ट्रीट पे खुद का घर था, वो भी चले गया। इनफैक्ट इनके पास दो कारें थी, एक इसकी खुद की और एक इसकी बीवी की, वो दोनों भी बिक गई, सब चली गई ओवरनाइट, यानी रातों रात। तो इसके पास ये रातों रात वापस भिखारी बन गया, कुछ नहीं था इसके पास। A mercy that she was away from the scene with her parents at Delhi and unaware of the full extent of the ruin. Mercy का मतलब यहाँ पे मतलब ये है कि thank God. और ये शी कौन है? ये शी है इसकी वाइफ, उसकी वाइफ के बारे में बात हो रही है। रूइन यानी डिस्ट्रक्शन, बर्बादी। तो वो खुद से ऐसे सोच रहा है कि thank God मेरी वाइफ यहाँ पर है नहीं, वो अपने पेरेंट्स के साथ रहने गई है दिल्ली में कुछ दिन के लिए, और she is unaware, उसको इस बारे में, ये जो डिस्ट्रक्शन, ये जो बर्बादी हुई है हमारी लाइफ में, इस बारे में उसको कुछ नहीं पता। A telegram had come last Tuesday announcing the safe birth of her child. एक पिछले हफ् पिछले ही ट्यूसडे एक, एक लेटर आया उसकी वाइफ का, और उसमें उसने बताया कि फाइनली उनके बच्चे का सेफली बर्थ हो गया, यानी कि ये पापा बन गए Satyajit. Their first born, for he had married late in life. और ये जो है बच्चा, ये उनका फर्स्ट बॉर्न है, यानी पहला ही बच्चा हुआ है, क्योंकि सत्यजीत ने अपनी लाइफ में बहुत देर से शादी करी थी, तो 40 इयर्स की एज में इसका पहला बच्चा हुआ। His son, क्या हुआ उसको? बेटा हुआ। His आयर, ये आयर इसलिए बोलेंगे क्योंकि एच साइलेंट है, आयर यानी उसका वारिस, तो उसका बेटा, उसका वारिस फैमिली का फाइनली आ गया। And he had sold off his diamond ring to send his young wife a remittance for the name giving rites. Remittance का मतलब क्या होता है? A sum of money sent in payment as a gift, कि आप कुछ पैसों का अमाउंट भेजते हो एक साथ और कोई गिफ्ट नहीं भेज रहे हो, बस पैसों का एक अमाउंट भेज दे रहे हो कि हाँ ये गिफ्ट के तौर पे, अब आपको उसका जो खरीदना है ले लो, तो वो रेमिटेंस होता है। और नेम गिविंग राइट्स यानी कि नामकरण की जो सेरेमनी होती है बच्चों की, जिसमें नाम रखते हैं, तो बता रहे हैं, तो बताते हैं कि उसने ना अपनी खुद की, सत्यजीत के पास एक डायमंड की अंगूठी थी, वो उसने बेच दी ताकि वो जो पैसा है वो अपनी बीवी को भेज सके कि वहाँ पे भाई उसके बच्चे की नामकरण की सेरेमनी हो रही थी, तो बोला ये पैसा लो, इससे नामकरण करना वहाँ पे, तो इसने अपनी रिंग भी बेच दी। She had married a man of fortune that made it harder for him in this crisis. तो शी कौन? उसकी वाइफ। तो वो वो ऐसा सोच रहा है कि जो मेरी बीवी थी उसने मैन ऑफ फॉर्च्यून से शादी करी थी, यानी कि एक बहुत पैसे वाले इंसान से शादी करी थी, लेकिन अब ये उसके लिए बहुत हार्ड, यानी सत्यजीत के लिए बहुत डिफिकल्ट हो रहा है कि वो उसको कैसे बताए इस क्राइसिस के लिए कि अब हमारे पास कुछ भी नहीं है। True, she knew it all about his earlier life. और ये बात सच है, ट्रू है कि जो अर्लियर पहले की लाइफ थी सत्यजीत की, उसके बारे में उसकी वाइफ को सब कुछ पता था कि पहले उसके पास कुछ नहीं था, वो गांव से आया था, क्लर्क के तौर पे काम करता था और फिर एमडी बना था बैंक में, तो ये सब उसकी वाइफ को पता थी। But that was story book stuff, it could be narrated happily to their first born when he grew older. तो वो कहता है जो मेरी ये पूरी सक्सेस की जो मेरी स्टोरी थी, ये एक स्टोरी बुक जैसी थी जो ये सुनाता कभी अपने बच्चे को जब वो ओल्डर हो जाता है इसका बच्चा कि देखो बेटा मैं पहले गांव में रहता था, फिर मैं शहर आया, बहुत मेहनत करी, क्लर्क बना, एमडी बना, हमारे पास कार थी, घर थी, ये सारी कहानी के तौर पे वो अपने बच्चे को बताता जब वो बड़ा होता। The story lay killed by its sequel failure. लेकिन स्टोरी किल हो गई, ये जो स्टोरी है ये उसकी फेल हो गई। क्यों? क्योंकि जो सीक्वल है स्टोरी का, यानी जो सेकंड पार्ट है सत्यजीत की लाइफ की कहानी का, वो था फेलियर, क्योंकि पहले पार्ट में उसको सक्सेस मिली और दूसरे लाइफ के सीक्वल पार्ट में, यानी दूसरे पार्ट में उसको फेलियर मिला। तो ये दूसरा पार्ट कैसे बताए अपने बच्चे को बड़े होके कि हम फेल हो गए थे, फिर से सब खत्म हो गया था। Glory was all overlaid with dark shame, glory was dead. तो जो ग्लोरी थी यानी कि जो फेम, जो रिच और फेमस थे वो लोग इतना ज़्यादा, वो सब डार्क शेम यानी बहुत अंधेरी शर्मनाक चीज़ से वो ढक चुकी थी, और जो उनकी ग्लोरी, जो उनका फेमसनेस था, जो उनकी फेम थी, वो सब अब डेड हो चुकी थी, यानी कि ख़त्म हो चुकी थी। तो वो कैसे बताता अपने बच्चे को भी।
It would be easy enough today if there were none else to think of except himself. तो वो सोचता है कि ये कितना आसान होता मेरी, मेरे लाइफ में कि अगर मेरी लाइफ में कोई और नहीं होता, यानी बीवी बच्चा नहीं होता, अकेला मैं होता और मुझे सिर्फ अपने बारे में सोचना रहता तो कितना सही रहता, सब सॉर्टेड था। Born in a humble village home, self educated, struggle had been his life breath. तो अब सत्यजीत का शुरू से बता रहे हैं कि वो कहाँ पैदा हुआ था। वो एक गांव के घर में पैदा हुआ था। हम्बल यानी बहुत पोलाइट लोग थे इसके फैमिली वाले। सेल्फ एडुकेटेड, उसने बहुत मुश्किल से खुद को एजुकेशन प्राप्त करवाई। स्ट्रगल किया इसने थ्रू आउट इसकी लाइफ में, और मतलब स्ट्रगल तो शुरू से लेके अब तक इसकी लाइफ में हमेशा से ही था। How grateful he was for the clerkship he secured. Grateful यानी थैंकफुल। फाइनली फिर इसने इतनी मेहनत करी, शहर आया और फिर उसको बैंक में क्लर्कशिप की नौकरी मिली। तो कितना थैंकफुल था ये उस टाइम के फाइनली चलो मुझे क्लर्क की नौकरी मिल गई। A turning of the wheel of the fortune, he had wondered. The next turning, a year after, was more dramatic. फिर वो, वो बता रहा है कि फाइनली इसकी लाइफ में जो डेस्टिनी का पहिया था वो घूमा। फॉर्च्यून है ना डेस्टिनी, भाग्य का पहिया ऐसा घूमा कि वो अभी तक वंडर करता है, यानी हैरान होता है कि पता नहीं मैं क्लर्क से कैसे इतनी बड़ी पोजीशन पे पहुंच गया। इसकी लाइफ में एक साल बाद, यानी क्लर्क की नौकरी इसने एक साल करी और एक साल बाद इसकी लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट आया जो कि बहुत ड्रामेटिक था, यानी फुल ड्रामा से भरा हुआ था और इसकी लाइफ में बहुत चेंज आया। क्या चेंज आया? What made him give a fixed look to the man beyond the brass grill of the counter. तो अब वो बता रहा है कि कैसे ये क्लर्क से मैनेजिंग डायरेक्टर बना। तो बताता है कि मैं बैठा हुआ था अपने अपने डेस्क पे, अपने काउंटर पे, और ब्रास की, की एक वो थी काउंटर था, यानी पीतल की, ऐसे लोहे की काउंटर थी जैसे बैंक के डेस्क पे होती है जब, जब भी हम बैंक जाते हैं। तो कह रहा है एक आदमी आया था और वो मुझे फिक्स्ड लुक यानी ऐसे इस तरीके से देख रहा था मुझे, और पता नहीं मैं भी उसको देख रहा था, मुझे कुछ सही नहीं लग रहा था उस आदमी को देख के। The cheque presented for encashment was not a large sum. तो उस आदमी ने सत्यजीत को एक चेक दिया एनकैशमेंट के लिए, यानी exchange of cheque for cash, यानी चेक दिया कि भाई ये चेक है और सो एंड सो अमाउंट का, यानी जो भी अमाउंट का उसने चेक दिया था वो कोई बहुत ज़्यादा बड़ा अमाउंट नहीं था, लेकिन मतलब उसके मतलब वो आदमी अजीब सा लगा है सत्यजीत को। Eye upon eye means you see into the other person's eye and you eyes and you have the same views and opinions like them. तो आई अपॉन आई यानी वो भी सत्यजीत को आंखों में ऐसे देख रहा था और थोड़ा डरा डरा हुआ लग रहा था, सत्यजीत भी उसको कंटिन्यूस देख रहा था। तो ऐसा लग रहा था कि जो चीज़ का डर उस आदमी की आंखों में, वो डर सत्यजीत अपनी आंखों में फील कर रहा था कि ये डर रहा है किसी बात से। तो सत्यजीत को डाउट आया। Alarm vivid in the face and had on the counter shaking and hand on the counter shaking curiously. तो उस आदमी को देख के सत्यजीत को ऐसा लगा कि चेहरे पे यानी फेस पे कोई अलार्म है, कोई बारह बजी हुई है, और उसके जो हाथ थे जो सत्यजीत के काउंटर पे ऐसे रखे हुए थे वो शेक हो रहे थे कहीं ना कहीं डर के मारे।
Surprised, stirred by a quick impulse, he took the cheque to the accounts desk, compared the signature with one of the record. Impulse का मतलब क्या होता है? A strong instinct from within, या आपको अंदर से जब कोई इंस्टिंक्ट आता है, अंतरात्मा जवाब देती कि नहीं कुछ तो गड़बड़ है। तो सत्यजीत का जो इम्पल्स था ना, उसको कहीं ना कहीं ऐसे सिग्नल दे रहा था कि नहीं इस आदमी को चेक करो, ये चेक जो दे रहा है ये सही नहीं दे रहा। तो उसने क्या किया, अकाउंट्स डेस्क पे गया सत्यजीत उस चेक को लेके और उसने कंपेयर किया जो सिग्नेचर चेक पे किया हुआ था कोई पुराने पहले के किसी रिकॉर्ड पे। It tallied, तो जो चेक पे सिग्नेचर था और पुराने रिकॉर्ड में जो सिग्नेचर था वो टैली हो गया, यानी मैच हो गया। But that face that mind, पर फिर भी जो चेहरा, जो हाथ कांप रहा था, जो डर वो देख रहा था उस आदमी के चेहरे पे, उसको कहीं ना कहीं डाउट हो रहा था सत्यजीत को। A hundred reasons none connected with the cheque could explain the face and hand. तो भले ही सौ रीजंस थे कि हाँ चेक मैच हो रहा है, साइन सही है, सिग्नेचर सही है, लेकिन फिर भी जब वो चेहरा और हाथ कांपते हुए डर देख रहा था उस आदमी के चेहरे पे, तो वो कोई कनेक्शन नहीं मिला पा रहा था सत्यजीत उस चीज़ पर, तो उसको कहीं ना कहीं डाउट गया। Even so the impulse led him to the telephone. लेकिन अभी भी कहीं ना कहीं शक था सत्यजीत के अंदर, तो उसने क्या किया, एक टेलीफोन कॉल किया कंफर्म करने के लिए। Sir, have you signed a bearer cheque for rupees two thousand? It has yesterday's date. तो उसने फ़ोन किया, बोला कि सर आ, क्या आपने कोई चेक साइन किया है क्या दो हज़ार रुपये का, उसमें कल की तारीख डली हुई है। अब ये दो हज़ार रुपये उस ज़माने में बहुत बड़ा अमाउंट हुआ करता था। तो सामने से बंदा बोलता है रुपीज़ टू थाउजेंड, दो हज़ार रुपये का? नो, मैंने कोई चेक नहीं साइन किया भाई दो हज़ार रुपये का। His heart felt pain for lack of air. Suddenly Satyajit के दिल में जैसे दर्द सा होगा कि अरे ये मेरे पास कल की तारीख के दो हज़ार का साइन करके लाया है चेक, और बंदा मेरे को बोल रहा है मैंने तो कोई चेक साइन किया ही नहीं है। Sir are you sure? Satyajit बोलता है श्योर हो, the signature seems okay, signature तो ठीक ही लग रहा है जो आपने किया है। लेकिन उस बंदे ने बोल दिया नहीं भाई मैंने तो कोई चेक साइन किया ही नहीं है। In the next instance he was back to his counter in a rush. फटाफट सत्यजीत अपने काउंटर के पास गया, रश यानी दौड़ते भागते हुए। वेयर वाज द मैन? कहता है वो आदमी कहाँ गया? There close to the exit and the face turning back for a moment wore stark fear. तो उसने बोला अरे वो रहा वहाँ पे एग्जिट यानी बाहर, बैंक के बाहर जाने का जो रास्ता है वहाँ पे खड़ा हुआ है। और ही वॉज गोइंग, वो वापस जा रहा था अपने घर, और उसके चेहरे पे स्टार्क फियर था, यानी कंप्लीटली बहुत शार्प डर था उसके चेहरे पे। तो सत्यजीत उसको देख के समझ गया कि ये तो झूठा आदमी है। Feet bounded up the counter. Satyajit अपने फीट यानी अपने पैर काउंटर के ऊपर कूद के गया उसको पकड़ने के लिए। The blank clerk hunted down his prey on the gravel path twenty paces from the front door. तो जो सत्यजीत था उसने जंप करके काउंटर से भाग के गया और हंट किया यानी पकड़ लिया अपने शिकार को, यानी उस झूठे आदमी को ग्रेवल पाथ पे यानी कच्चे रास्ते पे दौड़ के गया और पकड़ लिया।
ट्वेंटी पेसेस यानी स्टेप्स, कुछ बीस कदम दूर ही था वो सामने वाले डोर से, और उसको जाके सत्यजीत ने पकड़ लिया। और देयर वाज नो स्ट्रगल, इतनी कोई डिफिकल्ट काम नहीं था, बस जल्दी से जाके उसने पकड़ लिया। The man crumpled down in a heap. Crumpled का मतलब होता है कोलैप्स्ड ऑन द ग्राउंड। तो जो आदमी को जैसे ही पकड़ा वो जमीन पे ग्राउंड पे जाके गिर गया। He squatted with head between his hands looking down, tears rolling down. तो वो स्क्वाट यानी ओकड़ू बैठ गया और उसने ऐसे कर लिया, यानी अपने दोनों हाथों के बीच अपने सर को ऐसे दबा लिया और उसकी आंखों से बड़े बड़े आंसू बहने लगे उस आदमी के। Why did you have to commit forgery? She has TB. She? तो उसने पूछा सत्यजीत ने उस आदमी से कि तुमने फॉर्जरी क्यों की, यानी एक्ट ऑफ कॉपिंग सिग्नेचर और एनी बैंक डॉक्यूमेंट। तो जब आप झूठा सिग्नेचर करते हो, साइन करते हो, गलत करते हो कुछ, तो वो फॉर्जरी होता है, यानी झूठा होता है बैंक के कॉन्सेप्ट में। तो वो तो सत्यजीत ने उससे पूछा फॉर्जरी क्यों करी, तो वो आदमी बोलता है उसे टीबी है। सत्यजीत बोलता है कौन शी, किसकी बात कर रहे हो? She is dying for want of medicine. और फिर वो आदमी बोलता है मेरी जो मतलब ये जो वो वो ना मर रही है मेडिसिन की नीड के लिए, यानी कि मैं अपनी अपनी बीवी की बात कर रहा था कि जो मेरी बीवी है उसको टीबी हो गया, यानी ट्यूबरक्लोसिस नाम की बीमारी हो गई और वो मर रही है क्योंकि उसको दवाइयाँ चाहिए और मेरे पास दवाइयों के पैसे नहीं है। तो सत्यजीत बोलता है कौन, तुम किसकी बात कर रहे हो? वो आदमी बोलता है मेरी वाइफ, मेरी बीवी। I saw no other means, I give lessons in maths to the rich man son, that money. तो वो बोलता है मेरे को कोई और रास्ता ही नहीं मिला क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं था। और वो कहता है मैं तो टीचर हूँ और मैं मैथ्स का लेसन्स यानी क्लासेस देता हूँ एक बहुत अमीर आदमी के बेटे को, और उसी अमीर आदमी का झूठा सिग्नेचर मैंने यहाँ पे करके आपको दिया है। The head between the hands wagged from his side to side in queer rhythmic frenzy. Wagged का मतलब क्या होता है? शेक और मूव। क्वीर का मतलब क्या होता है? स्ट्रेंज, अजीब और गरीब तरीके से। फ्रेंजी यानी मैडनेस, पागलपन में। तो जो उसने हाथ ऐसे दबाए थे वो बार बार ऐसे कर रहा था, फिर ऐसे, फिर बोल रहा था, फिर ऐसे। तो पागलों की तरह अजीब तरीके से बार बार अपने हाथ आगे पीछे कर रहा था। उसको लगा था कि शायद मेरे को ये लोग मारेंगे, तो वो बहुत रो रहा था। That was the way the clerk grew into an accountant. और इसी तरीके से जो क्लर्क हमारे सत्यजीत थे वो क्या बन गए? अकाउंटेंट, क्योंकि वो हीरो बन गए बैंक वालों के सामने, तो उसका प्रमोशन हो गया। He deserved what he had gained. तो जो उसने पकड़ा था उस आदमी को, इस वजह से वो डिजर्व भी करता था, अपनी समझदारी और दिमाग की वजह से उसने डिजर्व भी करता था अकाउंटेंट होना, और वो बन भी गया। He was not made to be mere clerk. और वो पैदा नहीं हुआ था एक क्लर्क बनने के लिए, क्योंकि वो होशियार बहुत था, इसलिए अकाउंटेंट बन गया। Lost in the thrill, he had honest contempt for his stepping stone, the forger.
अब थ्रिल यानी एक्साइटमेंट, अब वो बहुत एक्साइटेड था कि मैंने तो इसको चोर को पकड़ लिया। कंटेम्प्ट का मतलब क्या होता है? डिसलाइक, जब आप किसी को सच में पसंद नहीं करते हो। अब ये जो फॉर्जरर था यानी जिसने ये चोरी का नकली का सिग्नेचर करके आया था, ये कई बार आता जाता रहता था बैंक में, और सच में सत्यजीत इस आदमी को पसंद नहीं करता था। इस वजह से सत्यजीत ने इसको क्या बनाया? स्टेपिंग स्टोन, यानी इसके ऊपर, मतलब इस आदमी के ऊपर सीढ़ी चढ़ के उसने सक्सेस की सीढ़ी पाई। तो चाहता तो इसकी मदद कर सकता था, पैसे खुद से अपनी तरफ से दे सकता था या इसको पुलिस में नहीं पकड़वाता, लेकिन सत्यजीत ने इसको क्या बनाया? स्टेपिंग स्टोन, यानी इसके ऊपर ही चढ़ के मैं सक्सेस की सीढ़ी चढ़ूंगा। तो उसने क्या किया? You could not commit such a crime even to save your dying wife. But today, as he sat on his lone bench on the train, he saw mind pictures and felt troubled. तो सत्यजीत ने उस वक्त उसको बोला था कि भाई तुम्हारी बीवी अगर मर भी रही होगी तो भी तुम इस तरीके का क्राइम नहीं कर सकते बैंक में आके भाई। लेकिन आज जब वो अकेला बैठा हुआ है उस लोन यानी लोनली खाली ट्रेन की बेंच पर, तो उसके माइंड में वो सारी यादें, वो सारी पिक्चर्स आ रही हैं कि कैसे मैंने उस आदमी को पकड़वाया था, जेल में डलवाया था, और इन सब चीज़ों से उसको बहुत ट्रबल हो रही है, यानी इन सब चीज़ों से बहुत तकलीफ हो रही है सत्यजीत को कि मैंने सक्सेस की सीढ़ी कैसे चढ़ी थी एक आदमी को परेशान करके जेल में डलवा के। The crouched figure on the gravel path wrapped in mute grieving. Crouched figure यानी ओकड़ू बैठ के ये आदमी इस तरीके से जेल में ऐसे क्राउच होके ओकड़ू बैठा हुआ था जिसने नकली सिग्नेचर किया था, तो वो इस तरीके से बैठा हुआ था और ग्रीविंग कर रहा था। म्यूट यानी चुपचाप ग्रीविंग कर रहा था, यानी बहुत सैड और पेनफुल फील कर रहा था। The prisoner at the bar, और अब वो क्या बन गया है, एक कैदी बन गया है बार यानी जेल की सलाखों के पीछे। फेस फ्रोजन, उसका चेहरा बिल्कुल ठंडा पड़ चुका है क्योंकि वो जेल में है। As though he had died within himself, और ऐसे बन रहा था उसका चेहरा जैसे वो अंदर ही अंदर शायद खुद ही मर गया है बेचारा। Had he nothing to say to the court, the जज हैड आस्क्ड। तो जज ने जब इस फॉर्जरर को, ये नकली साइन करने वाले आदमी को पूछा कि क्या तुम्हें कोर्ट को कहने के लिए कुछ है, कुछ बोलना है कोर्ट से, तो वो कहता है पनिश मी, कहता है मुझे सजा दे दो। इज दैट ऑल? जज पूछते हैं बस यही कहना है तुम्हें? तो वो कहता है punish me as a killer, लेकिन जो मुझे पनिशमेंट दो वो एक किलर की यानी एक मर्डरर की मुझे पनिशमेंट देना। जज कहता है किलर? तुम किलर थोड़ी हो भाई, तुमने तो नकली बैंक में साइन करी है, तुमने किसी का खून थोड़ी किया है। तो वो कहता है I have put my wife to shame, shame kills as fast as TB. तो वो कहता है मैंने अपनी बीवी को बहुत शर्मनाक सिचुएशन में डाला है क्योंकि जब उसको पता चला कि मैंने चोरी करी तो वो वैसे ही शर्म से मर गई। और जो शेम है kills as fast as TB, जितनी तेज़ी से टीबी की बीमारी किसी आदमी को मार सकती है उतनी ही तेज़ी से शेम यानी शर्म जो है वो किसी इंसान को अंदर ही अंदर मार सकती है। तो कहता है मैंने कहीं ना कहीं अपनी बीवी को शेम में मार दिया, टीबी की वजह से नहीं मरी वो, तो मुझे किलर के तौर पे आप सज़ा देना।
Yes, that wretched one had turned the wheel for him with his trembling hand. तो रेच्ड का मतलब क्या होता है? मिजरेबल एंड सैड। तो उस बेचारा दुखियारा आदमी जो इतना सैड था, उसने समझो एक तरीके से सत्यजीत की जो डेस्टिनी का व्हील है, यानी कि जो किस्मत का जो पहिया है, खुद अपने ट्रेम्बलिंग हैंड्स यानी कि शेकिंग, कांपते हुए हाथों से उसने घुमा दिया। यानी कि वो कहीं ना कहीं बलि का बकरा बन गया, यानी उसने गलती तो करी, ठीक है, उसकी सज़ा उसको मिलनी चाहिए। सत्यजीत चाहता तो उसको बचा सकता था, लेकिन बचाया नहीं उसने उसको और पुलिस की गिरफ्त में उसको गिरफ्तार करवा दिया, अरेस्ट करवा दिया। तो कहीं ना कहीं सत्यजीत की सक्सेस में इस बेचारे गरीब इंसान ने अपने कांपते हुए हाथों से उसकी किस्मत का पहिया घुमा दिया, जिसकी वजह से सत्यजीत क्लर्क से अकाउंटेंट बन गया और उसमें वो बलि का बकरा बन गया, यानी खुद वो पिस गया, उसमें जेल में चले गया। From that point the wheel attained a volition of its own. और समझो उस पॉइंट से ही सत्यजीत की लाइफ में जो व्हील था, जो पहिया था किस्मत का, उसने एक वॉलिशन अटेंड कर लिया था ऑफ इट्स ओन। वॉलिशन यानी power of using one's will, यानी जो किस्मत का पहिया था वो खुद अपनी मर्जी से घूम रहा था और जैसे कि समझो किसी की नहीं सुन रहा था। तो मूविंग कंटिन्यूसली और कंटिन्यूसली चल रहा था, यानी सक्सेस ही सक्सेस मिल रही थी सत्यजीत की लाइफ में। He had every reason to be grateful to the forger. Satyajit के पास हर एक रीज़न है आज की डेट में कि वो बहुत ग्रेटफुल होना चाहिए, यानी थैंकफुल होना चाहिए उस फॉर्जरर यानी कि उस झूठे साइन करने वाले आदमी से, क्योंकि कहीं ना कहीं उसकी वजह से ही वो सक्सेसफुल हुआ। Too late now to seek him out, give him a chance to live. तो सत्यजीत सत्यजीत सोचता है अब बहुत देर हो गई है कि मैं अब उसको ढूंढूं, उससे पूछूं, मैं उसको जीने देता हूँ अपनी लाइफ जहाँ पर भी वो अभी है। टू लेट, बहुत लेट हो गया, अब उसको तुम नहीं जा सकते उसके पास, सत्यजीत सोचता है। He himself sorely needed a chance to live, और उसको एक चांस दे दो जीने के लिए। The banking business lay around him in a broken mass and there was a prostrate on his face in the wreckage sucking its dust. Prostrate का मतलब क्या होता है? लाइंग ऑन द ग्राउंड, जो जमीन पर पड़ा हुआ है, ऑन हिज फेस यानी कि मुंह के बल जो जमीन पे पड़ा हुआ है। रेकेज का मतलब क्या होता है? Remains of something that is badly damaged. तो किसी चीज़ की जो बची कुची चीज़ें आखिरी बची हैं और वो आखिरी बची हुई चीज़ें भी डैमेज हो चुकी हैं ना, बर्बाद हो चुकी हैं। तो वो बोल रहा है कि जो बैंकिंग बिजनेस था उसके सामने बिल्कुल टूटा फूटा ज़मीन पे फैला हुआ, चारों चाने चारों कोने चित पड़े हुए थे। क्यों? क्योंकि बैंकिंग बिजनेस अब खत्म हो चुका था और जो बचा कुचा था उसके पास घर गाड़ी वो भी सब रैकेज हो गया, यानी डिस्ट्रॉय हो गया, बर्बाद हो गया। ऑल हिज फॉल्ट, ये सब गलती किसकी है? सत्यजीत खुद को ब्लेम करते हैं कि ये सब मेरी गलती है। He had tried to overreach himself. Overreach का मतलब क्या होता है? Trying to achieve everything very fast. जब आपको सब कुछ बहुत जल्दी से लाइफ में अचीव करना है उसको ओवररीच कहते हैं। तो सत्यजीत कहता है सब मेरी गलती क्योंकि मैं ही बहुत चाहता था कि मुझे लाइफ में सब कुछ बहुत जल्दी मिल जाए।
He his wrong each wrong step was now clear to time's perspective. और जैसे जैसे समय आ रहा है उसको अपना हर गलत स्टेप जो उसने लाइफ में कभी लिया है वो आज उसको शांत में, एकांत में उसको सब समझ में आ रहा है कि मैंने क्या रॉन्ग स्टेप्स लिए थे लाइफ में। The run on the bank had come all too suddenly though failure had a tempo faster than success. तो जो बैंक का ये जो रन था, जो बैंक का ये जो लॉस था, फेलियर था, वो सडनली आ गया था, एकदम अचानक से उसकी लाइफ में आ गया था। और वो सोच रहा था कि जो फेलियर है, जो लाइफ में आपको फेलियर मिलती है, उसका टेम्पो यानी उसकी स्पीड, यानी उसकी स्पीड बहुत तेज़ होती है सक्सेस से, यानी जितनी तेज़ी से सक्सेस आता है उसकी डबल स्पीड से फेलियर भी आपके पास आता है, क्योंकि घड़ी का कांटा हमेशा एक सा नहीं रहता, घड़ी का कांटा घूमता है, तो लाइफ आपको वापस वहीं पे लेकर आएगी। तो ये सारी चीज़ें वो सोचता है। He had great need to fly from himself, that was why he was on his on this train. तो इतनी लाइफ में उसका कुछ हो गया सत्यजीत को, इसलिए कहीं ना कहीं उसको ऐसा लग रहा था मैं खुद से ही दूर हो जाऊं, यानी मैं खुद से उड़ के कहीं दूर चले जाऊं, और इस वजह से वो इस ट्रेन में आज बैठा हुआ था। A letter had come to his nick to in the nick of time offering him an excuse, a temporary relief from the wrenching within. Nick of time का मतलब क्या होता है? Just before the last moment when something bad can happen. वो आखिरी मोमेंट जब कुछ बुरा बस होने ही वाला था, उसके जस्ट पहले इज निक ऑफ टाइम। तो वो आखिरी मोमेंट के समझो बस सत्यजीत अपने साथ कुछ गलत ही कर देता डिप्रेशन में आके, जस्ट उसके पहले एक लेटर आया सत्यजीत के पास, उसको ऑफर करा कि मतलब ये लेटर जो है ना एक तरीके से उसके लिए एक एक्सक्यूज बन गया था, एक टेम्परेरी बहाना, एक टेम्परेरी रिलीफ, सुकून मिल गया था जो रेंचिंग उसके अंदर चल रही थी उससे। रेंचिंग यानी ट्विस्ट एंड टर्न्स, जो अंदर धमा चौकड़ी यानी अंदर जो इमोशंस, मिक्स्ड फीलिंग्स ऊपर नीचे जब जो उसके अंदर जो चल रहा था उससे बचने के लिए एक टेम्परेरी रिलीफ था ये लेटर उसके लिए। अब ये लेटर किसका था? ये लेटर था गांव में रहने वाले, सत्यजीत के गांव में रहने वाले उसके अंकल का। ये सगे अंकल यानी सगे चाचा नहीं थे, उसके पड़ोसी के अंकल थे। अब गांव में तो सबका बहुत प्रेम प्यार होता ही था पड़ोसियों से भी। तो लेटर में क्या लिखा था? The wedding of my fifth daughter Beena is to take place on the twenty eight of this month. कि मेरी जो पांचवी बेटी है जिसका नाम बीना है, उसकी शादी होने वाली है इस महीने की बीस तारीख को। I have kept you posted with the progress of negotiations. और मैंने आपको पोस्ट किया हुआ यानी लिखा है कंटिन्यूसली कि नेगोशिएशंस की क्या प्रोग्रेस है। नेगोशिएशन यानी लड़के वालों से क्या हमारी बातचीत चल रही है दहेज के ऊपर कि कितना देना है कितना लेना है, उन सब के बारे में भी मैंने आपको कंटिन्यूसली बता ही रहा हूँ मैं लेटर्स के थ्रू।
I seek your benediction as in the case of my second, third and fourth daughters, Kamini, Damini and Suhasi. Benediction का मतलब क्या होता है? ब्लेसिंग, आशीर्वाद। लेकिन यहाँ पे वो अंकल जो हैं वो कह रहे हैं कि भाई मैंने, मुझे हमेशा से अपनी दूसरी, तीसरी और चौथी नंबर की बेटी जिसका नाम था कामिनी, दामिनी और सुहासी, इनकी शादियों में हमेशा ही तुम्हारी तरफ से मुझे बेनेडिक्शन मिला है, यानी ब्लेसिंग मिली है in the form of money. यानी ये था बहुत पैसे वाला था तो इनकी, इनकी पहले की बेटियों की शादी में भी इन्होंने बहुत पैसा दिया है सत्यजीत ने। When with Beena wedded there will be only Aruna left and she is in her 10th year. तो बोल रहे हैं कि जब बीना की शादी हो जाएगी तो सिर्फ अरुणा एक आखिरी बेटी मेरी बचेगी जो अभी 10th year में, यानी जो अभी सिर्फ अपने 10 साल की है, तो अभी उसकी शादी नहीं है। योर बेनेडिक्शन यानी तुम्हारी जो blessing in the form of money है, alone can pull me through the present daughter crisis. सिर्फ तुम्हारे जो पैसों की जो ब्लेसिंग की मदद है वो मेरे को डॉटर क्राइसिस से बचा सकती है, यानी कि दहेज प्रथा से मुझे थोड़ा बहुत बचा सकती है और मेरी बेटी की शादी हो जाएगी। This is all I have to say, your helpless uncle Srinath. तो बोलता है बस यही मुझे कहना था, तुम्हारे मजबूर अंकल श्रीनाथ। तो कहता है तुम्हारे मजबूर अंकल श्रीनाथ। तो ये जो लेटर है उसको गांव से उसके अंकल श्रीनाथ से आया था। तो बस ये जो लेटर आया था, शादी का जो इनविटेशन आया था, इसी वजह से जो सत्यजीत है वो ट्रेन में बैठ के गांव जा रहा था उस सिचुएशन में जब उसके पास सब खत्म हो चुका है। एक तरीके से कि इसका माइंड थोड़ा रिफ्रेश हो जाए, गांव जाएगा तो थोड़ा अच्छा लगेगा, बस इसलिए जा रहा था वो। Daughter crisis indeed, mused Satyajit with a dim smile. Mused का मतलब क्या होता है? टॉक टू वन सेल्फ। तो सत्यजीत खुद से बात करते हुए और छोटी सी एक डिम स्माइल देते हुए बोलता है कि हम्म, डॉटर क्राइसिस सच में कि भाई बेटियों की प्रथा। हम्म, Uncle Srinath, a neighbour at Shantipur village but no blood relation, seem to have been producing his numerous daughters, secure in the faith that the others would bear the brunt of the repeated crisis of their marriage needs. तो वो सोचता है कि जो मेरे अंकल श्रीनाथ है ये मेरे पड़ोसी थे शांतिपुर गांव में, मेरा उनसे कोई ब्लड रिलेशन यानी खून का रिश्ता नहीं है, कोई सच के मेरे चाचा नहीं है वो, लेकिन ऐसा लगता है कि वो न्यूमरस बहुत सारी बेटियां पैदा करते रहते हैं इस फेथ में, इस विश्वास में कि भाई दूसरे, दूसरे लोग कभी इन, उन बेटियों की शादी का ब्रंट यानी बर्डन उठा लेंगे इसके लिए। तो हर बार अपनी बेटियों की शादी पे ऐसा लेटर लिखता है सत्यजीत को कि भाई बेनेडिक्शन दो यानी ब्लेसिंग दो। अब ब्लेसिंग का मतलब उसके लिए कोई आशीर्वाद नहीं, यानी कुछ पैसों की मदद कर दो। तो वो यही सोचता है कि इसके लिए तो बस यही है कि हमेशा बस बेनेडिक्शन देते रहो और हमने जैसे कि कोई बर्डन लेके रखा है इनकी बेटियों की मैरिज नीड्स को पूरा करने के लिए। And Satyajit in the flush of prosperity had been more than open handed, it was a matter of pride, self satisfaction. और सत्यजीत ने हमेशा से इनकी बेटियों की मदद क्यों करी? क्योंकि वो फ्लश ऑफ प्रॉस्पेरिटी में था, यानी बहुत पैसे वाला था तब, और वो मोर देन ओपन हैंडेड रहा, यानी खुले हाथ से कुछ ज़्यादा ही उसने उन पहले बेटियों की शादी में इसने दिया अंकल श्रीनाथ को। और अब इस बार फिर उसको लेटर आया कि भाई मेरी बेटी की शादी, तो अब क्या मैटर हो गया है, अब बात आ गई है सत्यजीत की प्राइड यानी उसके प्राइड पे और उसके सेटिस्फैक्शन के लिए, खुद के सेटिस्फैक्शन के लिए कि नहीं मुझे उस बेटी की शादी के लिए उसकी मदद करनी है। In his younger days, the village people had not thought much of him, had not seen in, in him a special gift or brilliance. One of the common herd. तो जब सत्यजीत छोटा छोटा था, इसी शांतिपुर विलेज में वो पैदा हुआ था, उस ज़माने में लोगों ने कभी इसके बारे में, सत्यजीत के बारे में इतना सोचा नहीं था और कभी भी ऐसा नहीं सोचा था कि इस बच्चे में कोई भगवान ने स्पेशल गिफ्ट दे के पैदा किया या ये बहुत ब्रिलियंट है, होशियार है। इसको हमेशा कॉमन हर्ड यानी एक ऑर्डिनरी, एक मामूली बच्चा ही समझते थे। That was the all the more reason why he enjoyed success. और इसी वजह से ये सबसे बड़ा रीज़न था कि सत्यजीत अपनी सक्सेस को बहुत ज़्यादा इंजॉय करता था इन गांव वालों के सामने, क्योंकि ये लोग सत्यजीत को कुछ नहीं समझते थे, लेकिन फाइनली आज सत्यजीत बहुत बड़ा आदमी बन गया था। He needed the wide eyed wonder and eager homage of Uncle Srinath and the like while they had use and longing for his money. It was plain give and take. तो सत्यजीत चाहता था कि इन लोगों की वाइड आइड वंडर रहे, यानी ये लोग हमेशा हैरान में इतनी बड़ी बड़ी आंखें करके सत्यजीत को देखे कि अरे कितना पैसे वाला आदमी बन गया है। और ईगर होमेज, होमेज यानी कि स्पेशल रिस्पेक्ट शोन पब्लिकली। जब आप सबके सामने किसी एक इंसान को स्पेशल रिस्पेक्ट देते हो तो अंकल श्रीनाथ हमेशा सबके सामने सत्यजीत को रिस्पेक्ट देते थे, बहुत ज़्यादा ऑनर देते थे। तो सत्यजीत को ये सब चीज़ें बहुत अच्छी लगती थी और वो चाहता था कि ये लोग जो है लॉन्गिंग करें मेरी मनी की, यानी डिज़ायर। और ये जो गांव वाले थे कहीं ना कहीं सत्यजीत की इतनी रिस्पेक्ट इसलिए करते थे क्योंकि उनको अपनी ज़रूरतों के लिए पैसे चाहिए रहते थे सत्यजीत से। तो ये क्लियर एक गिव एंड टेक रिलेशनशिप था, यानी ये लोग सत्यजीत को रिस्पेक्ट देते थे, पब्लिक के सामने सबके सामने सम्मान देते थे, जिससे उसका ईगो सेटिस्फाई होता था और रिटर्न में सत्यजीत इन गांव वालों की पैसों में मदद कर देता था। तो ये गिव एंड टेक रिलेशनशिप था। सत्यजीत का कहीं ना कहीं ईगो सेटिस्फाई होता था इनकी रिस्पेक्ट से। ऑल that was over, लेकिन अब इस बार जब सत्यजीत बीना की शादी में जा रहा है वो सब अब सब खत्म, क्योंकि अब उसके पास कुछ भी नहीं है। लेकिन ये सारी चीज़ें गांव वालों को और अंकल श्रीनाथ को नहीं पता, ये बात तो सिर्फ उसको खुद को पता है। Fallen from his castle in the cloud, Satyajit must tread the earthly ways of humble folk. अब सत्यजीत समझो जो आसमान में क्लाउड्स में जो उसने अपना महल बनाया था उससे वो अब गिर गया है, अब सब खत्म हो गया है। ट्रेड का मतलब वॉक। सत्यजीत अब हम्बल फोक यानी नॉर्मल पीपल जैसे ज़मीन पे जुड़ के चलते हैं, सत्यजीत को भी अब वैसे ही चलना पड़ेगा। But he could not deny the old man all together. लेकिन ये जो ओल्ड मैन है यानी ये जो अंकल श्रीनाथ थे, इनका लेटर वो डिनाई नहीं कर सकता था कि मैं नहीं आऊँगा, क्योंकि वो बहुत उसके पुराने अंकल थे, तो वो गया इसलिए शादी में।
He must send him some help. और उसने सोचा था कि मैं कुछ ना कुछ मदद तो भेजूंगा बीना की शादी के लिए। He had pondered over the amount. तो सत्यजीत ने अमाउंट के ऊपर पॉन्डर किया, यानी बहुत डीपली केयरफुली सोचा कि कितना अमाउंट मैं लिफाफे में डाल के दूंगा बीना की शादी में। पहले तो वो पैसे दे देता था, लेकिन इस बार तो एक एक पैसे पे उसको सोचना पड़ेगा। He had to ponder over each rupee before he spent it. तो इस बार तो एक एक पैसे पे सत्यजीत को पॉन्डर यानी कि सोचना पड़ेगा, क्योंकि पैसे ही नहीं है उसके पास। Then all at once he had come to a decision, he would go to Shantipur and attend the marriage. फिर उसने फाइनली डिसाइड किया कि मैं शांतिपुर जाऊंगा और बीना की शादी अटेंड करूंगा। This would be a welcome relief, the city was suffocating him. तो उसको ना जब वो विलेज जाता है ना तो उसको बहुत अच्छे से welcome करते हैं विलेज के लोग सत्यजीत को। तो उसने बोला मेरे को welcome करेंगे, मुझे रिलीफ मिलेगा, और वैसे भी शहर जो है अब मुझे सफोकेट कर रहा है, यानी घुटन हो रही है, तो मैं थोड़ी दिन के लिए विलेज चले जाता हूँ। His mind would be freshened, his strength renewed for the coming struggle by the return of the physical scene which had been his starting point in life. तो उसने सोचा कि मेरा माइंड थोड़ा फ्रेशन अप हो जाएगा, मैं गाँव जा-, गाँव जाऊँगा तो, और मुझे ताकत भी रिन्यू होके मिलेगी, यानी मुझे और ताकत मिलेगी गाँव जाके, थोड़ा अच्छा लगेगा, ताकि मैं फिर से वो स्ट्रगल कर पाऊँ जो फिजिकल सीन, यानी जो मेहनत मजदूरी कर पाऊँ, वापस उस चीज़ पर रिटर्न हो पाऊँ जो कभी मेरी लाइफ का स्टार्टिंग पॉइंट था, यानी जहाँ से मैंने शुरुआत करी थी, अब मुझे फिर से अपनी स्ट्रगल वहीं से स्टार्ट करनी है, इसलिए थोड़ा फ्रेशन अप होने के लिए गाँव चले जाता हूँ मैं, अच्छा लगेगा मुझे। Let that be his starting point once more. तो उसने सोचा कि चलो यही अगर मेरा स्टार्टिंग पॉइंट है तो मेरा फिर से स्टार्टिंग पॉइंट यही गाँव से ही शुरू होना चाहिए। Outwardly as much as in the spirit, he would also take the chance to look at his ancestral house and fish pond, both leased out, bits of property still intact amid the vast demolition. Leased out का मतलब क्या होता है? Given as rent, जब आपने किराए पे कोई चीज़ किसी को दे दी है। Intact यानी कंप्लीट, पूरी तरीके से कोई चीज़ जो अभी भी आपके साथ जुड़ी हुई है। डेमोलिशन का मतलब होता है डिस्ट्रक्शन यानी बर्बादी। तो वो सोचता है ठीक है मैं गांव जाता हूँ, इससे मुझे ना अपना एंसेस्ट्रल हाउस, मेरे गांव में मेरा एक पुश्तैनी, मेरे पूर्वजों का घर है और एक फिश पॉन्ड है, यानी मछलियों का एक छोटा सा पॉन्ड है, वो भी मेरा ही है, वो मुझे देखने का मिलेगा, वो भी जाऊंगा और देख लूंगा। और वो इस वक्त दोनों चीज़ें रेंट पे दे दी है हमने, लेकिन इस पॉइंट ऑफ टाइम पे सिर्फ यही दो चीज़ें, घर और फिश पॉन्ड ही है जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं इस बर्बादी के समय में, और कुछ नहीं है इस वक्त सत्यजीत के पास। Those he must pass on to his wife as a last gift. तो ये सारी चीज़ें जो दो घर और जो फिश पॉन्ड है, उसने सोचा था मैं अपनी वाइफ को एक आखिरी गिफ्ट के तौर पे दूंगा कि भाई तुम ये रख लो, क्योंकि इसके अलावा मेरे पास कुछ नहीं है देने के लिए। And he had sent word to uncle Srinath about his arrival on the marriage day. तो जिस दिन शादी थी उस दिन उसने एक मैसेज पहुंचवा दिया अंकल श्रीनाथ को कि भाई मैं आ रहा हूँ शादी में, मतलब खबर दे दी अपने आने की अंकल को।
The engine came to life with a shrill of warning. अब ये सारी चीज़ें सत्यजीत ट्रेन में बैठे बैठे सोच रहा था जब ट्रेन बंद थी, जब सब पैसेंजर्स कुछ गुस्सा हो रहे थे, कुछ बाहर चले गए थे। अब suddenly shrill of warning I engine की, यानी सडनली अब ट्रेन का इंजन स्टार्ट हो गया, जो ट्रेन बार बार रुक रही थी शुरुआत में। The passenger hurried back, जो पैसेंजर बाहर घूम रहे थे फटाफट अंदर ट्रेन में आके बैठे। And half hour and it was Shantipur, और आधे ही घंटे में शांतिपुर गांव वो पहुंच गया। Satyajit leaned out of the door, his eyes look for looking for Uncle Srinath on the station platform, where many people stood crowded together, alert and apparently excited, and one of them holding aloft the national flag on the bamboo pole. Aloft यानी कि बहुत ऊपर कोई हवा में कोई चीज़, झंडा जब आप लेके खड़े हो। तो जैसे ही शांतिपुर पहुंचे, उसने ट्रेन के दरवाजे के बाहर झांक के देखा सत्यजीत ने, तो उस, वो ढूंढ रहा था अंकल श्रीनाथ को कि कहाँ पर है स्टेशन प्लेटफॉर्म में। लेकिन उसने देखा कि बहुत सारे लोग क्राउड करके यानी एक साथ भीड़ बना के खड़े हुए हैं और बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं, खुश हैं, खुश दिख रहे हैं। और उनमें से एक इंसान जो था वो हवा में इतना बड़ा हिंदुस्तान का जो नेशनल फ्लैग है वो एक बैम्बू के पोल यानी लकड़ी पे लेके फ्लैग लेके खड़ा हुआ है। A political celebrity on the train. Strange that Uncle Srinath, who had always feared politics, were leading the group. तो इतनी भीड़ देख के, नेशनल फ्लैग देख के सत्यजीत सोचता है क्या इस ट्रेन पे कोई पॉलिटिकल सेलिब्रिटी है, कोई नेता वेता है क्या जो इतना ये लोग भीड़ लेके खड़े हुए हैं। फिर उसने सोचा कितनी अजीब बात है कि जो मेरे अंकल श्रीनाथ हैं, जो हमेशा पॉलिटिक्स से यानी कि राजनीति से डरते थे, वही उस भीड़ का लीडर बन के, लीडिंग द ग्रुप यानी लीडर बन के खड़े हैं। Suddenly there was a rush of legs towards Satyajit as he stepped down. जैसे ही सत्यजीत ट्रेन से उतरा, पूरी भीड़ रश करके भीड़ बना के उसकी तरफ दौड़ी चली आई। The legs stopped and the booming chorus followed, स्वागतम, वेलकम। तो जैसे ही वो रुका वहां पे, आ, सब लोग आके रुके, तो सबने कोरस में, सबने साथ में चीखा और चिल्लाया और क्या बोला, स्वागत है आपका, वेलकम। तो बेसिकली ये सारी भीड़ भीड़ सब किसके लिए थी, सत्यजीत के लिए थी। A small girl with a awestruck face stepped with a jasmine garland in her hand. Satyajit stood in a daze of bewilderment as the girl rose on tiptoe to place the chain of flowers around his neck. Awestruck का मतलब क्या होता है, फिल्ड विथ ऑ, कि किसी छोटे बच्चे को देख के जो आपके लिए कोई चीज़ लेके उसको देख के आप कहते हैं ना, ओ कितना प्यारा है, तो that is an awestruck thing. Daze का मतलब क्या होता है, इन अ स्टेट ऑफ, इस कंडीशन में। और बेविल्डरमेंट का मतलब क्या होता है, कंफ्यूजन, कि जब आपको कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। तो इतनी भीड़ थी, फिर सत्यजीत की वेलकम में सब वहाँ आए थे और उसने देखा कि एक छोटी बच्ची बेचारी जो बहुत ऑ सी लग रही थी, प्यारी सी लग रही थी, वो आई और जैस्मिन के फूलों की एक माला लेकर आई अपने हाथ में। और सत्यजीत उसको बड़ी कंफ्यूजन में दिख रहा था कि अरे ये ये मतलब क्या कर रही है ये लड़की। और फिर उसने अपने टोस पे, टिप टो यानी अपने पैरों के जो अंगूठे होते हैं उस पर ऐसे खड़े होकर उसको वो माला पहनाई उसके वेलकम में।
He bent mechanically to receive the offer, not knowingly knowing what it meant. तो वो बस ऐसे ही झुक गया उस बच्ची के सामने कि ठीक है मुझे माला पहनाओ, लेकिन उसको समझ ही नहीं आया कि मुझे क्यों माला पहना रही है और कितना मुझे रिस्पेक्ट क्यों दे रहे हैं। It was obviously a mistake, a very curious one. और ये जो सत्यजीत को ये रिस्पेक्ट मिल रही थी, जो वो खुद को माला पहनवा रहा था, ये हंड्रेड परसेंट एक गलती थी सत्यजीत की, और वो भी क्यूरियस थी, यानी सच्चे मतलब एक जानने की इच्छा थी उसके अंदर कि यार मैं कहीं गलती तो नहीं कर रहा हूँ, क्या गलती है, क्योंकि उन लोग गांव वालों को लग रहा था अभी आया है, बहुत पैसे वाला आदमी है, ये बीना की शादी में बहुत पैसे देगा, लेकिन अंदर ही अंदर ये बात तो सत्यजीत को पता है ना कि मैं तो ठन गोपाल हूँ भाई, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, मैं ख़त्म हो चुका हूँ, मेरे को तो फालतू की इतनी फुटेज और रिस्पेक्ट मिल रही है। Welcome, the voices rang again. Then the expectant hush. Uncle Srinath turned around the group. On the high cheekbones and grey stubble of his face was a clear coating of strong elation. Hush का मतलब क्या होता है? मेकिंग समवन स्टॉप शाउटिंग. तो फिर से सबने चिल्लाया बहुत तेज तेज कि welcome, सब चिल्लाने लगे। तो साहब फिर फिर अंकल श्रीनाथ उस ग्रुप भीड़ की तरफ मुड़े और कहते हैं हश, यानी चुप हो जाओ सब थोड़ी देर के लिए। और अंकल श्रीनाथ के जो चीक बोन से वैसे चढ़े हुए थे, जो ग्रे स्टबल यानी सफ़ेद दाढ़ी थी हल्की हल्की उनके चेहरे पे, उससे क्लियरली वो इतना खुश हो रहे थे, इतना पता चल रहा था कि उनके चेहरे पे बहुत स्ट्रॉन्ग इलेशन है, यानी बहुत ग्रेट हैप्पीनेस है सत्यजीत को देख के। Friends and brothers, Bengal has been greatness in almost every field of action. I shall not belittle your knowledge by citing names. Belittle का मतलब क्या होता है? मिनिमाइज यानी कम करना। साइटिंग का मतलब क्या होता है? टू प्रेज समथिंग या सम पर्सन। जब आप किसी इंसान की तारीफ कर रहे हो, कोई बहुत ग्रेट इंसान की, उसी के सामने, तो साइटिंग। तो ये लाइन जो है ये अंकल श्रीनाथ बोलते हैं पूरी भीड़ से और बोलते हैं कि दोस्तों और भाइयों, जो बंगाल है या बंगाल, शांतिपुर एक बंगाल का ही विलेज है, तो जो बंगाल है उसने हर फील्ड में इस दुनिया में ग्रेटनेस यानी सक्सेस पाई है, और मैं आप लोग की ये नॉलेज कम बिल्कुल भी नहीं करूँगा कुछ फेमस नामों से जिन्होंने बंगाल के लिए हर फील्ड में कुछ ना कुछ किया है। It is only in trade and industry that Bengal has lagged behind sadly. The plums of business have gone to people from up country और फ्रॉम ओवरसीज। प्लम्स का मतलब क्या होता है? An excellent job position. Plums means जो एक एक्सेलेंट जॉब जॉब पोजीशन होती है वो। अप कंट्री यानी कि towards the interior of the country, यानी कि देश के बीचों बीच जो मध्य भारत है वो, बंगाल मध्य में नहीं, बंगाल इस तरफ है। ओवरसीज का मतलब क्या होता है? फॉरेन कंट्रीज, विदेशी विदेशी देश, जो विदेश के लोग होते हैं वो। तो वो अंकल बोलते हैं कि बंगाल ने हर फील्ड में बहुत एक्सेलेंट किया है, लेकिन सिर्फ ट्रेड और इंडस्ट्री ही ऐसी फील्ड है जिसमें बंगाल लैग बिहाइंड है, यानी पीछे रह गया है। बहुत बुरी बात है ये। और जितनी भी गुड ग्रेट अच्छी अच्छी जॉब पोजीशंस है बिजनेस में, वो सब मध्य भारतीय लोगों को पास चली गई है या तो फिर फॉरेन कंट्री के लोगों ने वो जॉब पोजीशंस ले लिए। That is why our hearts grow big with pride at the sight of the son of Bengal, a son of our own Shantipur village, who has attained great success in that field. और फिर वो बोलते हैं इस वजह से ही हमारा जो दिल है वो बहुत बड़ा, हमारी छाती बहुत चौड़ी हो जाती है गर्व से जब हम हमारे ये बंगाल के बेटे को देखते हैं, हमारा खुद का शांतिपुर गांव का जो हमारा बेटा है सत्यजीत, जिसने कितनी सक्सेस, कितना सक्सेस पाई है अपनी इस फील्ड में। दैट फॉरबिडन फील्ड, फॉरबिडन यानी कि डिबार्ड, उस फील्ड को जो छूट गई थी हमसे, ट्रेड एंड इंडस्ट्री की फील्ड जो हमसे छूट गई थी, बैंकिंग इंडस्ट्री जो बंगाल से छूट गई थी, उसी फील्ड में हमारे शांतिपुर के बेटे ने कितना नाम रोशन किया है। And become the glory of the motherland, स्वागतम वेलकम। और जो हमारा मदरलैंड है, हमारी भारत, जो हमारी धरती है, बंगाल की धरती को उसने बहुत ग्लोरी यानी फेमस किया है, इसीलिए स्वागतम सत्यजीत, वेलकम. इस तरीके से अंकल श्रीनाथ ने एक स्पीच दी सत्यजीत के लिए पब्लिकली। स्वागतम, the combined voices roared while the tricolour flag on the tall pole nodded approvingly. तो सबने भी फिर जोर से चिल्लाया स्वागतम, और ट्राई कलर यानी जो देश का झंडा था वो भी इस तरीके से वो लोग सब हिला रहे थे। When Satyajit slipped down from the ox cart at the door of a mud brick house, a knot of women waiting tensely with a brass water bowls rushed up and stood over his feet, scrambling for the privilege to wash his feet with cool water. Satyajit shrank back, embarrassed. अब सत्यजीत ट्रेन से फाइनली ऑक्स कार्ट में यानी कि बैलगाड़ी में बैठ गया और उनके घर की तरफ गया। फिर फाइनली बैलगाड़ी घर पे आके रुकी। मड ब्रिक हाउस था उनका, यानी कि मिट्टी का छोटा सा घर था। वहाँ पे नॉट ऑफ वुमेन, यानी जैसे ही वो घर पहुंचा तो घर के दरवाजे पर उसने देखा बहुत औरतों की भीड़ लगी हुई है जो बहुत देर से हाथ में चांदी मतलब पीतल के जो वाटर बोल्स होते हैं यानी कि बर्तन लेके पानी लेके उसमें खड़ी हुई थी और बहुत देर से सत्यजीत का वेट कर रही थी। और जैसे ही सत्यजीत नीचे उतरा, scrambling for the privilege, scrambling यानी मूव इन हरिड वे, जल्दी जल्दी यानी एक दूसरे को धक्का मुक्की करके जल्दी जल्दी आने की कोशिश कर रही थी ताकि उनको किसी किसी एक लड़की को ये प्रिविलेज यानी स्पेशल बेनिफिट, एक एडवांटेज मिल जाए कि मैं धोऊंगी सत्यजीत के पैर। यानी गांव में होता है कि कोई मेहमान बाहर से आता है तो उसके मान सम्मान आदर में लोग बहुत ठंडे पानी से घर की औरतें उनका पैर खुद धोती हैं, पैर धोती हैं। तो उस उस बेनिफिट को पाने के लिए कि भाई पैर धोने का जो बेनिफिट है वो हमें मिले, लड़कियां औरतें जो आपस में धक्का मुक्की कर रही थी ताकि ठंडे पानी से मैं उनका पैर धो पाऊँ। और जैसे ही सत्यजीत ने देखा कि भाई औरतें आ रही हैं और एक आध कोई मेरे पैरों में गिर रही है भाई पैर धोने के लिए, वो बेचारा बहुत ज़्यादा एम्बेरस हो गया, श्रैंक हो गया ना, सिकुड़ के खड़े हो गया कि क्या हो गया भाई ये।
It's my Bina's privilege, cried Srinath, smiling. This is her day. Let Bina alone wash and wipe the reverend feet. All her life she will remember this honor befalling her on the auspicious day of her marriage. Reverend का मतलब क्या होता है? रिस्पेक्टेड, जिसकी बहुत रिस्पेक्ट करी जाए। ऑस्पिशियस डे यानी बहुत शुभ दिन। तो जैसे ही लड़कियां आ रही थी कि पैर धोने के लिए, फाइनली कौन झुक के पैर धोने लगा? बीना, वही लड़की जिसकी शादी थी। तो श्रीनाथ अंकल बोलते हैं अरे ये ये बेनिफिट, ये एडवांटेज तो मेरी बीना को मिला है, चलो बीना को ही अकेले पैर उनके धोने दो और वाइप यानी उनके पैर पोंछने दो और उनके रिस्पेक्टेड पैर धोने का मौका मिला है। और आज बीना की शादी के दिन उसको ये मौका मिला है और ये मौका वो अपनी पूरी ज़िंदगी याद करेगी कि इतने शुभ दिन पर, मेरी शादी के दिन पर मुझे इन रिस्पेक्टेड सत्यजीत अंकल के मुझे पैर धोने के मौका मिले। तो बीना को धोने दो भाई पैर। Satyajit looked at the girl who stepped forward, shy, slender, with large pensive eyes and graceful eyes. So this is the bride. He smiled at her and touched her hair in the gesture of blessing. तो जैसे ही सत्यजीत ने बीना को देखा, लड़की को देखा जो आई, शाय यानी शर्माती हुई आई, स्लेंडर थी वो काफ़ी यानी पतली सुंदर लड़की थी, विथ पेंसिव आईज, उसकी आंखें कैसी थी? पेंसिव यानी थॉटफुल, ऐसे लग रहा था आंखों में बहुत डीप थॉट्स भरे हुए हैं उसके, और बहुत प्यारा सा ग्रेसफुल फेस था। तो उसने फिर बोला ओ अच्छा ये है हमारी दुल्हन, अच्छा। फिर उसने उसके सर पे हाथ रख के उसे ब्लेसिंग दी कि चलो आशीर्वाद। I hope the groom is worthy for this girl, he said as she knelt down to unlace his shoes. तो जैसे ही बीना नीचे झुकी, उनके शूज़ की लेस उतार रही थी उनका पैर धोने के लिए, तो अंकल श्रीनाथ बोलते हैं मुझे उम्मीद है कि इतनी प्यारी बच्ची का जो ग्रूम है, जो उसका दूल्हा है, वो इसके लायक है। She slipped off his socks and poured cool water to freshen his feet, washing them with keen care. Keen यानी कि एक्सेलेंट केयर। तो उसने क्या किया बीना ने, उस उनके उनके शूज़ उतारे, सॉक्स उतारे और ठंडे पानी से उनके पैरों को फ्रेश कर रही थी, यानी धो रही थी अच्छे से, और बहुत केयर से, बहुत ध्यान और प्यार से, आराम से कर रही थी। As her slim fing, uh, fingers went between his toes, he wiggled them for he felt ticklish. तो जैसे ही उसकी पतली उंगलियां जो थी उनके पैरों को धो रही थी, उनको गुदगुदी टिकलिंग लगी पैरों में। Presently he sat on a carpet in the inner veranda with a plateful of sweets and glass of whey, while Kamini, Damini and Suhashi sat near him on their haunches and waved palm fans with all their energy as though each passing minute had to be fully used before their hands were deprived of the privilege. तो अब पैर वैर धुल गए और प्रेजेंटली फाइनली वो अब घर के वरांडा में ज़मीन पर एक कारपेट बिछा के दिया उन्होंने और वहाँ पे आके आराम से बैठे हैं सत्यजीत, और उनके सामने मिठाइयों की बहुत भरी हुई प्लेट्स और वे का एक ग्लास है, वे यानी कि बटर मिल्क, मट्ठे का एक ग्लास पी रहे हैं छाछ का, और वो इंजॉय कर रहे हैं। और जो बाकी तीन बेटियां हैं अंकल श्रीनाथ की, कामिनी, दामिनी, सुहाशी, वो अपने हॉन्चेस पे यानी ओकड़ू बैठी हुई हैं, नीचे बैठी हुई हैं, किसके, अंकल नहीं सॉरी सत्यजीत के, और पाम लीफ से, ये जो पुराने ज़माने में ऐसे पंखे नहीं होते थे, ऐसे पंखे कर रही थी तीनों बेटियाँ सत्यजीत को अपनी पूरी एनर्जी से, यानी अपनी पूरी ताकत से, ताकि बिल्कुल भी गर्मी ना लगे सत्यजीत को। और हर एक मिनट जैसे जैसे पास हो रहा था वो तीनों बहनें ऐसे बिहेव कर रही थी जैसे कि बिल्कुल बिल्कुल एक हाथ से दूसरे हाथ में ट्रांसफ़र कर रही थी पंखा, लेकिन उनको ये बेनिफिट, अ, जो मिला हुआ है, अ, ये जो पंखा करने का सत्यजीत को, उससे डिप्राइव ना हो जाए वो लोग, यानी कम से कम डिसएडवांटेज ना हो जाए, ऐसा ना हो जाए कि कोई और आके उनसे पंखा ले ले और करने लगे। बिल्कुल अपनी पूरी एनर्जी से कर रही थी कि बस हम ही करेंगे। तो इस तरीके से वो लोग सत्यजीत को रिस्पेक्ट दे रही थी। Sweat broke out on their faces and they shifted their fans from right hand to left and again to the right. Their mother, who stood by, now spoke in a murmur, husky with emotion. तो पसीने से भर गई तीनों पहने बहनें, एक हाथ थक गया तो दूसरे हाथ में लेफ्ट हैंड में कर दिया, राइट सो फिर लेफ्ट, इस तरीके से कर रही थी, लेकिन पंखा बढ़िया तरीके से कर रही थी सत्यजीत को। फिर उनकी मदर, यानी यही बीना और तीन लड़कियों की जो मदर है, वो आई और धीरे धीरे बात करने लग गई हस्की तरीके से, इमोशन में आके सत्यजीत से। हस्की यानी deep and low pitched voice, यानी बहुत गहरी आवाज़ और बहुत धीमी आवाज़ से अब सत्यजीत से आके बात करने लगी। You have been more than a father to these girls than he, jerking her head at her invisible husband. तो कहती है कि आप तो एक पिता समान है मेरी इन बेटियों के लिए, जितना ज़्यादा ये मेरे हस्बैंड नहीं कर पाए मेरी बेटियों के लिए, आपने एज अ फादर मेरी बेटियों के लिए भाई बहुत किया है। But for the bigness of your heart they would still be maids under this room, shooting up in years and in height with no chance of having husband and home. तो कहते हैं कि वो कहती है कि आप ही की वजह से मेरी बाकी की तीनों बेटियों की शादी हुई है, आपका इतना बिगनेस ऑफ हार्ट यानी आपका दिल इतना बड़ा है, आपने इतना किया कि वो आज भी इस कमरे में मेड्स यानी बाइयों की तरह, दासियों की तरह आपके सामने बैठी रहेंगी और आपकी सेवा करेंगी। आपने इतना ज़्यादा कर लिया है मेरी बेटियों के लिए, और अगर आप ऐसा नहीं करते तो बस वो उनकी उम्र इतने सालों तक बढ़ती जाती, उनका कद बढ़ता जाता और वो उनका कोई पति नहीं होता, यानी अगर आप नहीं होते तो मेरी बेटियां कंवारी रह जाती बिल्कुल। She lifted her sari fringes to her eyes, wiping off the two grateful tears. और दो इतने मोटे मोटे आंसू उसकी माँ के आंखों से निकलने लगे। उसने अपने साड़ी का पल्लू उठाया और पोंछने लगी और थैंकफुल थी बहुत ज़्यादा सत्यजीत के लिए। सो, बच्चों, यहाँ पर मैं इस वीडियो का पार्ट नंबर 1 फिनिश करती हूँ, क्योंकि ये जो हमारी Short Story है ये कुछ सिर्फ नाम की Short Story है, थोड़ी सी लेंथी है। तो मैंने आपके लिए इस वीडियो को, इस चैप्टर को बेसिकली टू पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, part number 1 and part number 2। और यहाँ पे इस वीडियो का, इस चैप्टर के एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर 1 मैं फिनिश करती हूँ। सो do not forget कि आप मेरा पार्ट नंबर 2 देखना ना भूलें। ओके, सो तब तक के लिए bye bye and take care.